तो सबसे पहले तो इस्तेमाल होती है ये दूरबीन। उनको तोड़ने के लिए हमको ज़रूरत पड़ती है एक मशीन की, जिसको बोलते हैं laser मशीन। patient के पेनिस में डालेंगे, ये लेफ़्ट साइड के पेशाब का छेद है, तो हम राइट साइड के पेशाब के छेद में stone दिख रहा है, ये stone का चूरा जो है patient के पेशाब में निकल जाएगा। Welcome back to my YouTube channel. आज हमारे साथ है एक Bangladeshi patient, Bangladesh से आए थे। इनकी राइट साइड किडनी में 10 mm का stone पेशाब की नलकी में फंसा हुआ है। 10 mm का stone है, पिछले आठ महीने से दवाई खा रहे हैं, नहीं निकल रहा, किडनी में सूजन आ गई, दर्द हो गया और फाइनली जब bleeding स्टार्ट हुई तब मरीज़ ने सर्जरी कराने की सोची। patient Delhi के नामी गिरामी बड़े हॉस्पिटल में गए laser सर्जरी के लिए, पर वहाँ के दाम सुन के इनके होश उड़ गए। हमारे सेंटर पे वो सेम सर्जरी, वो सेम इंस्ट्रूमेंट्स, वो सेम laser से वही सर्जरी एक चौथाई या हो सकता है सिर्फ ट्वेंटी परसेंट दाम में अच्छी सर्जरी करेंगे। तो welcome to my urology OT. मैं हूँ Dr. Vijayant Govinda Gupta, New Delhi India में यूरोलॉजिस्ट, और आज मैं दिखाऊंगा कि ये URS या पथरी निकालने में क्या-क्या सामान इस्तेमाल होता है। तो सबसे पहले तो इस्तेमाल होती है ये दूरबीन। तो आप देखेंगे कि ये जो दूरबीन है ये पतली होती है, ये बारीक दूरबीन है जो पेशाब के रास्ते जाएगी और किडनी में जाएगी और इस पर कैमरा लगा है, तो सामने स्क्रीन पे आपको दिखेगा, ये दिखाएंगे अभी हम जब stone तोड़ेंगे, सामने स्क्रीन पे stone दिखता है। और इस दूरबीन को बोलते हैं यूरेट्रोस्कोप। ये मुड़ती नहीं है, ये सेमी रिजिड यूरेट्रोस्कोप है, पर ये German इंस्ट्रूमेंट है, ये India में नहीं बनता, महंगा इंस्ट्रूमेंट है, ना ये कैमरा India में बनता है, ना ये स्कोप India में बनता है, शायद मेक इन India में बने कभी, पर अभी ये सारा सामान जर्मनी से इंपोर्ट होता है। इस कैमरे के बारे हम अंदर जाएंगे, stone को देखेंगे और stone को तोड़ने के लिए हमको ज़रूरत पड़ती है एक मशीन की, जिसको बोलते हैं laser मशीन। तो ये है laser मशीन। ये laser मशीन भी बाहर से बन के आई है। आपको जब कोई बोलता है laser से stone तोड़ना, उसका मतलब ये नहीं है कि वो laser यूज़ कर रहा है नहीं कर रहा। आजकल क्या है कि बिना चीरे की सर्जरी को laser बोल देते हैं, पर अगर आपको अच्छी सर्जरी करानी है तो ज़रूरी है कि जो आपके यूरोलॉजिस्ट है वो laser की मशीन यूज़ करें। आप देखेंगे इसमें ये पतली सी तार है, ये हमारे कैमरामैन जो है वो आपको दिखाएंगे। ये एक पतली सी तार है जो इसके अंदर ग्रीन लाइट है। ये तार अभी दिखाएंगे अंदर, ये तार जाके अंदर किडनी के stone को एकदम बुरादा बना के निकाल देगी। ये मशीन महंगी होती है, इसलिए हर सेंटर पे होती नहीं। कई सेंटर्स में आपको laser बोल के इस मशीन को यूज़ नहीं करेंगे, वो सिर्फ पत्थर से या आरी से उसको तोड़ते हैं, वो सक्सेसफुल नहीं है, ओल्ड टेक्निक है। ये लेटेस्ट laser मशीन है जिसको हम stone तोड़ने के लिए इस्तेमाल करेंगे। उसके अलावा stone सर्जरी के लिए इस्तेमाल होती है ये सी आर्म।
तो ये सी आर्म की मशीन है, ये दिखाइए। तो ये सी आर्म की मशीन है, ये एक्सरे होता है, मोबाइल एक्सरे, जिससे हम पेशेंट के अंदर पत्थर कहाँ पर है वो देख सकते हैं। तो अगर हमें laser stone surgery करनी है बिना चीरे के तो ज़रूरी है चार चीज़ें। पहली laser की मशीन, दूसरा ये सी आर्म, तीसरा ये कैमरा सिस्टम और चौथा ये German instruments, और उसी से हम ये सर्जरी कर सकते हैं। तो अब मैं ये सर्जरी स्टार्ट करूँगा, तो let's start. तो सर्जरी स्टार्ट करने से पहले हम जो है, ये हमारा पानी है, ये इंस्ट्रूमेंट है, ये हम चेक कर लेंगे। तो अब हम इस इंस्ट्रूमेंट को वो खोलो, तो पानी खोलो। तो इस यूरेट्रोस्कोप को पेशेंट के पेनिस में डालेंगे। ये पेशाब का रास्ता है पेशेंट का। इस पेशाब के रास्ते के थ्रू ये आप देखेंगे, ये सेक्स का रास्ता होता है जहाँ से सीमन निकलता है। जो लोग नाइट फॉल से, दांत से परेशान है तो इस एरिया में प्रॉब्लम होती है। और ये अब हम आ गए ब्लैडर के अंदर। ये मरीज़ का ब्लैडर है और ये राइट साइड की पेशाब की नलकी है जहाँ पर stone फंसा हुआ है। देखेंगे stone इसके अंदर फंसा हुआ है। और ये लेफ़्ट साइड की है, आप देखेंगे, ये देखिए, ये लेफ़्ट साइड के पेशाब का छेद है। तो हम राइट साइड के पेशाब के छेद में एक गाइड वायर डालेंगे stone निकालने के लिए। दो गाइड वायर। ये प्रॉब्लम होती है जब stone बहुत दिनों से पेशेंट को, ये लेफ़्ट वाला है, अब राइट का निप्पल ढूंढना है। ठीक, तो अब देखेंगे राइट साइड के अंदर हम पेशाब की नलकी में जा रहे हैं और अब हम अपने इस इंस्ट्रूमेंट से इसकी नलकी में एंटर करेंगे। सो आप देखेंगे सामने stone है, stone दिख रहा है? हाँ, ये देखेंगे आप, ये stone है और इस stone को अब हम निकालेंगे। ये किडनी में ऊपर जा रहे हैं बस देखने के लिए कि किडनी सुरक्षित है, क्योंकि ये तो किडनी में ऊपर तक जा रहा है। तो ये किडनी का रास्ता है, हम किडनी को ऊपर तक देख के आ गए, ये किडनी सेफ है। अब हम ये हमारा stone है, इसको तोड़ेंगे अभी और फिर से जा रहे हैं अंदर। तो अब आप देखेंगे कि we are going again inside and
No laser
हमारा stone. ठीक है, अब इस stone को तोड़ेंगे हम laser फाइबर से। तो ये हमारा laser फाइबर है, तो laser फाइबर है ये, तो ये बड़ी पतली सी laser फाइबर है और बड़े ही प्यार से हम stone को अब धीरे धीरे डस्ट करेंगे।
अब देखेंगे आप, ये सामने दिख रहा है, काफ़ी लिया। अब हम इस stone को तोड़ेंगे। आप देखेंगे किस तरह ये ए के फोर्टी सेवन की तरह इस stone को, ये देखिए। तो ये पूरी सर्जरी पानी के माध्यम से होती है, तो ज़रूरी है कि जब भी ये सर्जरी हो तो patient को अच्छा एंटीबायोटिक दिया जाए ताकि patient को इन्फेक्शन ना हो। देखेंगे stone चूरा हो चुका है। ये stone का चूरा जो है patient के पेशाब में निकल जाएगा। तो जब patient सुबह का पेशाब हो चुका है, ये stone का चूरा जो है patient के पेशाब में निकल जाएगा, सब ख़त्म। ये पड़े थे चुपचाप, इनकी पोजीशन ढूंढ के हैवी फायरिंग के अंदर। देखो आ गए बाहर आ गए, आ गए। अब ये जो है ये पॉपकॉर्न मोड है, इसके अंदर हम इसको पॉपकॉर्न की तरह इनको, ये आपको stone लग बड़े रहे हैं पर ये stone जैसे है, क्योंकि ये जो दूरबीन होती है इसमें मैग्नीफिकेशन होता है, तो लग रहे हैं stone बड़े, पर एक्चुअली ये stone अब सिर्फ पॉइंट वन एम एम टाइप्स रह चुके हैं। तो ये stone जो है ये आराम से जो है बाहर पेशाब के साथ निकल जाएंगे। तो अब देखेंगे stone एकदम चूरा हो चुका है, थोड़ा और छोटा कर देते हैं। ये दिखेंगे भी नहीं, ये बिल्कुल कन कन है, छोटे छोटे, ये मैग्नीफिकेशन में है। तो आपने खुद देखा था ये जो दूरबीन कितनी छोटी थी और इतना बड़ा लग रहा है, इतनी बड़ी है नहीं, ऑलमोस्ट टेन टाइम मैग्नीफिकेशन है। तो एक्चुअली ये बहुत छोटा चूरा रह गया, तो इस चूरे को जो है निकालने की ज़रूरत नहीं है, फ्लश कर देंगे, उतना काफ़ी है। करो प्रेशर करो। ये सारे stone अब जो है बाहर आ चुके हैं। तो ये इसको बोलते हैं laser URS, और ये कल सारे stone जो है ये सब बाहर निकल चुके हैं। ये अब आराम से patient देखिए, अब बिल्कुल कुछ भी नहीं है। ये टुकड़े वगैरह जो है किडनी बिल्कुल क्लीन है। अब ये जो है ये सारा बाहर फ्लश हो गया। अब ये इसके ब्लड है, पेशाब की थैली में पड़े हैं और ये कल पेशाब के साथ निकल जाएंगे। तो आपने देखा किस तरीके से हमने 10-15 मिनट के अंदर patient का काफ़ी सालों से फंसा stone निकाल दिया, किडनी सेफ हो गई है। अब सर्जरी ख़त्म हो गई। इसके अंदर हम एक स्टेंट डालेंगे, वो स्टेंट हम नॉर्मली सात से आठ दिन बाद निकाल देंगे। तो इसको बोलते हैं laser URS, और laser URS surgery अब ख़त्म हो गई है। तो अगर आपको kidney stone के बारे में और जानकारी चाहिए तो हमारे चैनल पे आपको kidney stone के बारे में कंप्लीट जानकारी मिलेगी। अगर आप kidney stone से परेशान हैं और आप लेटेस्ट laser तरीके से kidney stone की सर्जरी कराना चाहें तो हमारे सेंटर पे काफ़ी इकोनॉमिकल रेट्स पे और इंश्योरेंसेज में, पैनल्स में ये सर्जरी की सुविधा अवेलेबल है। Thank you so much. ठीक है।